नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ है गोपाल परिवार फाउंडेशन के अध्यक्ष प्रहलाद अग्रवाल जी, उनसे हम बातचीत करेंगे। आप सभी को पता है हम सारथी भाइयों के लिए हर हफ्ते उनकी समस्या का निवारण करते हैं। इस बार भी हम आ, मार्गदर्शक जो है प्रहलाद जी हमारे साथ है और उनसे हम कुछ आ, जो सवाल है वो करेंगे और हमारे सारथी भाइयों के समस्या जो है या उनकी कुछ आ, जो भी प्रश्न है उनका निराकरण जो है प्रहलाद जी की ओर से करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे इस कार्यक्रम में। सबसे पहला सवाल सर अ, मेरा आपसे ये है कि सारथी को अपनी बॉडी फिटनेस का महत्व अ, जो होता है इस बारे में आप क्या बताना चाहोगे या क्या कहना चाहोगे?
सारथी भाई को तीन चीजें जरूर मिलनी चाहिए, अच्छा खाना, अच्छी नींद और समय पे उसका पैसा, जो वो मेहनत करता है उसका पैसा उसको मिलना चाहिए। अगर ये तीन चीज तीनों मिलती है तो उसका काम करने में मन लगेगा। और जो कुछ खराब समय की वजह से जो उनको बदनाम कर दिया गया है या उनको उनके ऊपर गलत आक्षेप लगे हैं, वो सारथी भाइयों के सर से हटाना और उनको मेरे हिसाब से सैनिक का दर्जा, फौजी का दर्जा दिया जाना चाहिए, जिससे कि वो अपने आप को इस भारतीय समझे, राष्ट्रीय राष्ट्रीय का एक अंग समझे।
बिल्कुल प्रहलाद जी, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि हम देखते हैं हमेशा ओवरलोडेड ट्रक होते हैं, उस पर कार्रवाई की जाती है, इस दौरान हमारे सारथी भाइयों ने क्या करना चाहिए, क्या बताओगे?
पहली बात तो सारथी भाइयों को देखना चाहिए कि सरकार को देखना चाहिए कि जो ओवरलोड भरवाता है वो क्यों भरवाता है, इससे कि सारथी भाई दोषी ठहरता है। सारथी भाई को उसका मालिक दबाव देके भर, भरवाता है और सारथी भाई को भी ये चाहिए कि किसी के दबाव में न आने के, देश के हित में और राष्ट्र हित में उसको जो उसकी गाड़ी पास करती है वही करना चाहिए। और वो जब ये गलत करते हैं तभी उन, उनके साथ, वो तो गलत है इसलिए उनके साथ तो गलत होता ही है, पर जो सही सारथी हैं, जो सही माल भरते हैं, उनको भी सरकार के जो लालची लोग हैं या करप्ट लोग हैं, वो उनसे भी पैसा उसी तरह वसूल करने की कोशिश करते हैं। तो जब तक सारथी खुद नहीं सुधरेगा और सरकार उसको, जैसे विदेशों में एक नियम है कि वहां अगर कोई ड्रिंक वाला पकड़ा जाता है तो पहली बार उसको जुर्माना होता है, दूसरी बार उसका छह महीने छह महीने या उसके लिए लाइसेंस, और थर्ड टाइम अगर पकड़ा जाता है तो उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाता है, तो वो हैंडीकैप हो जाता है। तो उसी तरह इंडिया में भी सरकार को जो गुनहगार है उसके लिए कोई सिस्टम ऐसा बनाना चाहिए कि जिससे कि वो गुनाह करे ही नहीं, गुनाह करते डरे कि मेरे से मेरी मेरा जो रोजी रोटी का साधन है जिससे मैं पैसा कमाता हूँ वो खत्म हो जाएगा।
बिल्कुल, जिस तरह हम देखते हैं हमारे सारथी भाई बारह महीने कार्य करते हैं, काम करते हैं, आ, चाहे धूप रहो, ठंडी रहो या बरसात रहो, और अब हम देख रहे हैं कि धूप का अभी मौसम है, ऐसे में हमारे सारथी भाइयों ने कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, आप क्या टिप्स देना चाहोगे सुरक्षा के दृष्टिकोण से?
इसमें सारथी भाइयों को दोपहर को थोड़ा रेस्ट करना चाहिए, अच्छी कोई भी दरख्त वगैरह के नीचे अपनी गाड़ी पार्क करके और उसको आराम करना चाहिए। और वो जो सफ़र उसने पूरा करना है वो नाइट के टाइम वो उसको पूरा कर सकता है। और उसको खाने पीने में भी विशेष ध्यान रखना चाहिए, जैसे जो शरीर के लिए गर्मी के लिए छाछ वगैरह ये चीज़ें हैं, और ड्रिंक्स से और नॉन वेज से परहेज करना चाहिए।
बिल्कुल। प्रहलाद जी, मेरा ये सवाल है कि अभी हम देखते हैं कि डीजल चोरी होता है, तो ऐसे में आप क्या बताना चाहोगे?
इसमें मैं ये मानता हूँ कि मालिक की गलती थोड़ी ज़्यादा है, क्योंकि वो सारथी को सैलरी इतनी कम देना चाहता है, उसको कवर करने के लिए सारथी भाई ऐसा करते हैं। अब कुछ कंपनियां इसके लिए, एक तो हमारी कंपनी ने ये नियम लिया है कि भाई सारथी को पूछना है कि उसको टोटल पैसा कितना मिलता है, अगर उसको उसका दे देते हैं। और दूसरा क्या है कि चोरी पकड़ी जाती है, जैसे मैंने भी कई केस ऐसे पकड़े हैं कि जैसे वो पंप पे डीजल लेने जाते हैं, हमने मान लो उसको पच्चीस हजार की पर्ची दी है तो वो तेईस हजार का डीजल लेते हैं, दो हजार कैश लेते हैं, या बाईस का डीजल लेके पच्चीस की पर्ची देते हैं और तीन हजार कैश लेते हैं। वो बंद करने के लिए सरकार भी उसमें सहयोग दे सकती है कि जो पंप वाले ऐसा करते हैं और जो लॉजिस्टिक ट्रांसपोर्ट वाला अगर उसको उसको प्रूव कर देता है तो उनको जिस भी कंपनी का वो पंप है उसका पंप रद्द कर दिया जाए, जिससे कि उसको बड़ी पनिशमेंट मिलेगी, तो ये बंद किया जा सकता है। और अगर जैसे ढाबे वाले डीजल खरीदते हैं तो उस पर भी सरकार नजर रखे कि जो इस तरह की चोरी चकारी का माल खरीदता है उसको सख्त से सख्त पनिशमेंट देके इसको रोका जा सकता है।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद प्रहलाद जी, आपने जो है हमारे सारथी भाइयों के सवालों का निराकरण किया, समस्याओं को उनको जो समस्याएं थी वो सुलझाई आपने, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के खास मुलाकात इस कार्यक्रम में वक्त हो चला है यही रुकने का। आप देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।